Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम बनाए जा रहे हैं आलू sehjan की सब्जी। sehjan की सब्जी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और इसे बनाना भी बहुत ही ज़्यादा easy है। तो चलिए देख लेते हैं sehjan की सब्जी कैसे बनाएं। सबसे पहले हमने लिया है आधा किलो sahjan और इसे काट लेंगे। sahjan को काटने में थोड़ा सा टाइम लगता है, पर इसे बनाना बहुत ही easy है। इस तरह से हम इसका छिलका उतारते जाएंगे और इसे काटते जाएंगे। इसी तरीके से हम सारे sahjan को काट कर तैयार कर लेंगे। सारा sahjan मैंने काट लिया है, उसके बाद मैंने इसे धो भी लिया है। अब हमने लिया है तीन मीडियम साइज़ के कटे हुए कच्चे आलू और दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज। मैंने कढ़ाई में तेल लिया है, उसमें डाला है एक टीस्पून जीरा, आधा टीस्पून राई और एक टीस्पून कटी हुई मिर्च। अब हम इसमें ये प्याज डाल देंगे और इसका कलर चेंज होने तक अच्छे से फ्राई करेंगे। प्याज का कलर चेंज हो चुका है तो अब हम इसमें ये आलू डाल देंगे। आलू को भी हमें प्याज के साथ अच्छे से भुनना है। आलू और प्याज दोनों भुन चुके हैं तो हम इसमें ये sahjan डाल देंगे। sahjan को भी हम अच्छे से भून लेंगे और फिर डालेंगे एक टीस्पून राई और लहसुन का पेस्ट। ये इसमें डालना ज़रूरी है। अब हमें इसमें डालना है आधा टीस्पून हल्दी, एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून जीरा पाउडर, आधा टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और एक टीस्पून सब्ज़ी मसाला। इन सब मसालों को भी हम अच्छे से मिला लेते हैं। हमने जो इसमें लहसुन और सरसों का पेस्ट डाला था वो आप ज़रूर डालें, जिससे इसमें फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। हमारे सारे मसाले भुन चुके हैं तो हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अगर आप नमक पहले डाल देंगे तो मसाले अच्छे से भुन नहीं पाएंगे, इसलिए आप नमक को लास्ट में ही डालें। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैंने यूज़ किया है दो कप पानी। पानी में हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और फिर इसे ढककर अच्छे से पकने के लिए छोड़ देंगे। दस से बारह मिनट तक हम इसे ढककर अच्छे से पकाएंगे। दस मिनट बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे और ये हमारी सब्जी बिल्कुल पककर रेडी हो चुकी है। हमने इसे मीडियम फ्लेम पे पकाया है। सब्जी पक चुकी है तो हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। हमारे आलू sehjan की सब्जी बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और अगर आपने अभी तक बेल आइकन पे भी क्लिक नहीं किया है तो जल्दी से कर दें। अगली बार मैं एक नई रेसिपी लेकर आऊँगी, तब तक के लिए बाय एंड thank you.